अरे सुनो बाई अरे बंड कर दो मेरे साथ बोलिये बारत मता की क्यों भई क्या हो गया जाट बेल्ट वालों की आवाज को मोदी जी को तिसरी बार प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है चार सो पार करनी है या नहीं करनी है चोदा की चोदा सीटों पर सपा का सुपड़ा साप करना है या नहीं करना है तो ऐसी आवाज नहीं चलेगी आवाज मेरी बैठ गई है आपकी कहां बैठी है मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए सभी लोग अंतेक उठाए हाथ विजाय के विश्वास की मुट्टी बीचे और प्रचन आवाज से बोलिए बारत मता की बारत मता की आज बाई अब ज्यादा बोल नहीं पाएंगे आवाज बैठ गई थोड़ा कम बजना आज जाट बेल्ट में इतनी बड़ी संख्या में आये हुए भारतिय जनता पार्टी और लोक दल के सभी समर्थक भाईों बेनों माताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करता हूं सबसे पहले मैं इस भूमी पर आया हूँ जिस भूमी से चौदरी चरण सिंग ने किसानों के लिए देश भर के किसानों के लिए अपनी आवाज बुलन की थी चौदरी चरण सिंग को स्मर्णान जली देकर मेरी बात की मैं शुरुआत करना चाहता हूं यहां के महान स्वातंत्रता सेनानी सुंदलाल जी हर्दयाल जी विशंबलाल जी सांतिनारायन जी को भी याद करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं भाई और बेनो यह जो चुनाव है यह चुनाव मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने का चुनाव है मुझे बताओ मोदी जी को हम तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना चाहते है या नहीं चाहते है जोर से बलो चाहते है या नहीं चाहते है मोदी जी ने गरीबों के उठान के लिए किसानों के उठान के लिए देर सारे काम किये मोदी जी ने गूर और गन्ने के इस खेत्रक के अंदर गन्ने के लिए राश्ट्रियन निती बनाकर देर सारे बढ़लाव किये बाई और बेनो आप याद करिये जब कॉंग्रेस की सरकार थी गन्ने की एफारपी 210 प्रती क्विंटल थी 210 और आज 340 रुप्या प्रती क्विंटल करने का काम मोदी जी ने किया है और भुक्तान की जहां तक बात है 95 से 17 में एवरेज भुक्तान 23,000 करोड होता था आज 2,50,000 करोड रुप्या गन्ने का भुक्तान करने का काम भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है इसके साथ चिनी मिले बसपा के सासन में 19 चिनी मिले बंदुई अखिलेश के सासन में 10 मिले बंदुई और भाजपा के सासन में 20 से अधिक चिनी मिलो को सुरू किया गया और पांच नहीं चीनी मिले आज नहीं बनाने का काम हुआ है और हमने इथेनोल की पॉलिसी लाकर पहले 2014-15 में इथेनोल पेट्रोल में मिलाया नहीं जाता था आज 154 करोड लिटर इथेनोल मिलाया जाता है जिससे घंणा किसान की आएको बढ़ाने का काम हुआ है भाई और बेनो बैट जाओ भया बैट जाओ कुछ नहीं है बैट जाए जरा बैट जाए सब लो बाई और बेनो मुझे बताओ एक कस्मीर जो है हमारा है या नहीं है जो और से बता हमारा है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए ति या नहीं हटनी चाहिए दि एक कॉंग्रेस वाले 50-50 साल से धारा 370 को समाल पर बेठे थे मोदी जी ने दूसरी बार जब आपने प्रदान मंत्री बनाया धारा 370 को समाप्ट करकर कश्मीर को भारत के साथ जोडने का काम किया भाय और बेनो नरेंद्र मोदी जी ने कश्मीर में से आतंकवाद को समाप्ट करने का काम किया है सर्धिकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बेनो ए जो गमंडिया गटवंदन है अखिलेस यादव जी की पापटी कॉंखरेस पाटी एक कभी नहीं चाहते थे अयोध्या में राम मंदीर बने मुझे बताओ अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था जोड़ जे बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था एक कॉंग्रेस पार्टी ने सत्तर साल जक राम जन्व भूमी के मुद्दे को अटका कर रखा, लटका कर रखा, भटका कर रखा, मोदी जी ने केश भी जिता, भूमी पुजन भी किया और 22 जन्वरी को रामलल्ला की प्राण प्रतिष्टा भी कर दिए मोदी जी ने देश को सुरक्सीत किया है, मोदी जी ने देश को समरूत किया है, मोदी जी ने MSP पर आजादी के पाद सबसे ज्यादा खरीदी करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है भाई और बेहनों आज मैं पस्चिमी उत्तरप्रदेश में आया हूँ, 2014 में मैं भाजपा का प्रभारी था, मैं यह आया था, कहराना से मुझपरनगर से, सहरानपूर से पलायन चालू हो गया है, यहाँ पर कोई सुरक्षित नहीं है, आपने 2017 में भाजपा की सरकार बनाई, योगी सरकार ने यहाँ पर गुन्डों का आतंक बन करकर, यहाँ पलायन रोका है और लोगों को सुरक्षित किया है, और इसके साथ साथ अब निर्दोस नागरिकों की जगे, अब उत्तरप्रदेश से गुन्डे पलायन करने लगे है, इस प्रकार की स्थिती उत्तरप्रदेश में बनाने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की योगी आदित्यराज की सरकार ने किया है, भाई और बेनों यह चुनाव में जो घमंड या गटबंदन इकटा हुआ है, 12 लाग करोड के गपले घोटाले ब्रस्टाचार करने वाले ल मोदी जी चोधरी चरण सिंग्जी के गवरव समारों में आये, उस दिन उन्होंने ब्रस्टाचारी पचाओ रेली बनाई और वो रेली में ब्रस्टाचारियों को संरक्षन देने की बात करी, मैं आज इस मन्द से समगर उप्तरप्रदेश की जन्ता को कहना हूँ, 2014 में मोदी जी ने कहा था, जिनोंने ब्रस्टाचार करा है, वो जेल में जाएंगे, और 2024 में भी कह रहे है, जिसने ब्रस्टाचार किया है, वो जेल की सलाखों के पीछे चले जाएंगे, मुझे पताओ, जिनोंने 12 लाग करोड उप्य का फ्रस्टाचार किया, उनको जेल में डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, जोर से बोलो डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, भाई और बेनों, उनका मकसद, परिवार के लोगों को मुख्य मंत्री, प्रदान मंत्री बनाना है, मोदी जी का मकसद, देश के किसान, गरीब, मजबूत, गलित और आदिवासी को मजबूत बना कर अपने पैर पर खड़ा रहना है, आज मुझे अंत में इतना बताईए, संजीव बालियान को प्रचंड बहुमत से जिताएंगे क्या, अरे जोड से बोलो जिताएंगे, बालियान आगे आओ आप जरा, संजीव बालियान ने मंत्री रहते हुए, पस्ची मुत्तप्रदेश के लिए बड़ा काम किया है, संजीव बालियान को प्रचंड बहुमत से जिताएंगे, 14 की 14 सिदे मोदी जी की जोली में डालेंगे, मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे, 400 पार करेंगे, तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाएंगे, उठाएंगे दोनों हाथ, विजाई के विश्वास की मुठी बिजे और प्रचंड रवाद से बोलिए, भारत मता की, बारत मता की, वन दे, वन दे, जै स्री राम, जै स्री राम, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थ झाने, बादे, भारत मता की, जै स्री राम, प्रचंड रंद से बोलिए और बारत मता की, बारत मता की, वन दे, विजे पर दोनों हाएं पस्री राम, य म 창्णiva १ い झाल झाल